उत्तर प्रदेश के नए मुख्य सचिव नियुक्त हुए हैं manoj kumar singh। इस जिम्मेदारी के मिलने के बाद manoj kumar singh ने कहा कि ये जिम्मेदारी नहीं बल्कि एक अवसर है। आइए जानते हैं प्रदेश के नए मुख्य सचिव की पूरी जर्नी कैसी रही, उन्होंने कहां से अपनी पढ़ाई की और इस मुकाम तक कैसे पहुंचे। नमस्कार, मेरा नाम है कनुप्रिया सत्तन और आप देख रहे हैं Amar Ujala। राज्य सरकार के 1988 बैच के आईएएस manoj kumar singh को प्रदेश का नया मुख्य सचिव बनाया गया। बीते ढाई वर्ष में तीन बार सेवा विस्तार पाने वाले निवर्तमान मुख्य सचिव दुर्गा शंकर मिश्रा को चौथी बार सेवा का विस्तार नहीं मिल सका। उनका कार्यकाल खत्म होने पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कृषि उत्पादन आयुक्त यानी कि एपीसी और अवस्थापना और औद्योगिक विकास आयुक्त आईआईडीसी समेत कई विभागों का दायित्व संभाल रहे manoj kumar singh के नाम पर मुहर लगाई। नए मुख्य सचिव ने रविवार को ही अपना कार्यभार भी संभाल लिया। बता दें कि manoj kumar singh उन्नीस सौ सतासी बैच के अरुण सिंघल, लीना नंदन और 1988 बैच के रजनीश दुबे को सुपरसीड करके मुख्य सचिव बने हैं। दरअसल अरुण सिंघल और लीना नंदन इस समय केंद्र में तैनात हैं, जबकि रजनीश दुबे इस साल अगस्त में सेवानिवृत्त हो जाएंगे। ऐसे में सरकार ने मनोज सिंह को मुख्य सचिव बनाने का यह अहम निर्णय लिया। मुख्य सचिव का कार्यकाल अगले साल जुलाई तक है। मनोज सिंह मूल रूप से बिहार के रोहतास जिले के मझुई गांव के रहने वाले हैं। हालांकि उनकी शिक्षा दीक्षा रांची में हुई है। मनोज सिंह को मुख्यमंत्री के भरोसेमंद अफसरों में शुमार किया जाता है। वह इसके पहले ललितपुर, गौतम बुद्ध नगर, पीलीभीत और मुरादाबाद के डीएम भी रह चुके हैं। इसके अलावा ग्राम विकास आयुक्त मुरादाबाद के मंडलायुक्त और केंद्र में वन एवं पर्यावरण मंत्रालय में संयुक्त सचिव के पद पर भी रहे हैं। इसके बाद ग्रामीण अभियंत्रण विभाग, ग्राम्य विकास, पंचायती राज, नगर विकास जैसे महत्वपूर्ण विभागों के अपर मुख्य सचिव भी रह चुके हैं। उनकी पहचान परफॉर्मर अधिकारी की ही रही है। कोविड काल में उन्होंने गांवों को सुरक्षित रखने में अपनी अहम भूमिका निभाई थी। बीसी सखी योजना के क्रियान्वयन में उनका योगदान रहा है। वहीं 2019 में कुंभ को ग्लोबल इवेंट बनाने में मुख्यमंत्री के प्रयासों को सफल बनाने में भी इनकी भूमिका महत्वपूर्ण मानी जाती है। इसके अलावा सभी 75 जिले खुले में शौच से मुक्त घोषित कराने, सबसे ज्यादा शौचालय प्रदेश में बनाने, वैश्विक निवेश सम्मेलन के साथ टेक होम राशन जैसी बाल विकास की योजनाओं के क्रियान्वयन में भी manoj kumar singh ने बड़ी भूमिका निभाई। कार्यभार ग्रहण करने के बाद manoj kumar singh ने पत्रकारों से बातचीत की। इस दौरान उन्होंने कहा कि इस जिम्मेदारी को वह चुनौती नहीं बल्कि बड़े अवसर के रूप में देखते हैं। मुख्यमंत्री के निर्देशन में जनता के बेहतरी के लिए तेजी से कार्य करेंगे। वैश्विक निवेश सम्मेलन के भूमि पूजन समारोह में 10 लाख करोड़ रुपए से अधिक का निवेश देश में पहली बार हुआ है।
अब हमें निवेशकों को जमीन, आवश्यक सुविधाएं आदि मुहैया करानी है ताकि जल्द लोगों को रोजगार मिल सके और प्रदेश की जीडीपी बढ़ सके। वहीं महाकुंभ और सुव्यवस्थित, स्वच्छ और सुरक्षित माहौल में आयोजित होगा। श्रद्धालुओं को और बेहतर अवस्थापना सुविधाएं उपलब्ध होंगी। उनका प्रयास होगा कि ब्लॉक, तहसील और थाना स्तर पर आमजन को सुगमता से न्याय मिल सके और उनकी समस्याओं का निष्पक्ष तरीके से समाधान हो। चलिए अब आपको बताते हैं कि प्रदेश के नए मुख्य सचिव manoj kumar singh ने कहां से पढ़ाई की है। manoj kumar singh ने काशी हिंदू विश्वविद्यालय यानी कि बीएचयू से अपनी पढ़ाई पूरी की है। उन्होंने इंस्टीट्यूट ऑफ एग्रीकल्चर साइंस से उन्नीस सौ तिरासी और छियासी बैच में बीएससी की, उसके बाद 1988 में शस्य विज्ञान यानी कि एग्रोनॉमी में एमएमसी करके आईएएस बन गए। बीएचयू इंस्टीट्यूट ऑफ एग्रीकल्चर के प्रोफेसर राकेश सिंह ने उनके बारे में कहा कि लगभग एक साल पहले मनोज सिंह को प्रदेश के कृषि उत्पादन आयुक्त बनाया गया। इसके 10 दिन के अंदर ही वह बीएचयू आए और यहां कृषि वैज्ञानिकों, प्रोफेसरों से मुलाकात की। यूपी में कृषि और कृषि उत्पादों को बढ़ावा देने पर बात हुई। बाद में लखनऊ के योजना भवन में बीएचयू के कृषि वैज्ञानिकों को आमंत्रित किया गया था। प्रोफेसर राकेश ने आगे बताया कि विद्यार्थी जीवन में manoj kumar singh की कृषि में खास रुचि थी, कठिन परिश्रम करते थे। बता दें, बीएचयू के इंस्टीट्यूट ऑफ एग्रीकल्चर साइंस से कई ऐसी विभूतियों ने पढ़ाई की है जो देश की कृषि व्यवस्था को मजबूत बनाने में महत्वपूर्ण योगदान दे रहे हैं। प्रोफेसर राकेश सिंह ने बताया कि उत्तर प्रदेश के नए मुख्य सचिव manoj kumar singh के बैच के ही प्रवीण कुमार सिंह केंद्र सरकार में कृषि आयुक्त हैं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।